साथियों और दोस्तों कितने सुनियोजित तरीके से पिछले कुछ वर्सों में पर्दे के पीछे देश की जनता से छिपा कर हजारों लाखों करोण का भरस्टाचार देश की मोदी सरकार ने किया है भारती जनता पार्टी की सरकार ने किया है इसका खुलासा आपके सामने करना चाहता हूं और यह भरस्टाचार एलेक्टोरल बांड के नाम पर हुआ है एलेक्टोरल बांड के नाम पर यह घोटाला यह भरस्टाचार हुआ नियमों का बदलाव किया गया हजारों करोण की टै और ये सब कुछ परदे के पीछे चल रहा था मैं तो धन्यवाद देना चाहता हूं माननी सर्वोच चिन्याले का जिनोंने मुझ से छाती से दिमाग से जहां जहां इनका डाटा छुपा हुआ था वो सारा का सारा डाटा खीच के देश की जनता के सामने निकाल के रख दिया आँ इसकी तो पूरी सीरीज अब चलेगी कि कितनी बड़ी घोटालेवाज पार्टी भारती जनता पार्टी और कितनी बड़े महाभ्रस्ट सरकार हिंदुस्तान की समय चल रही है मोधी सरकार मैं एक एक करके खुलासा कर रहा हुआ हुआ कि 33 कंपनिया ऐसी है जिनको साथ स कि इनको पिछले साथ वर्सों में एक लाख करोन रुपए का घाटा हुआ एक लाख करोन रुपए का और इन कंपनियों ने कि बीजेपी को चार सो Пचास करोन रुपए का चंदा दिया है दूसरी कटेगरी है 27 कंपनिया ऐसी है इस मैं इन 33 कंपनियों में जिनों ने या तो जीरो explained दिया है व्या उनको टैक्स में रिबेट मिला है माइनस देक्सÈ और 6 कंपनिया ऐसी है छे कंपनी ऐसी हैं जिनोंने भारती जनता पार्टी को छे सो करोन रुपए चंदा दिया है कितना चंदा दिया है छे सो करोन रुपए और इसमें एक कंपनी ऐसी है जिसने अपने प्राफिट से तीन गुना ज्यादा चंदा दिया है यानि कंपनी का मुनाफ़ा है उसके मुनाफ़े से तीन गुना ज्यादा चंदा दिया है कितने बड़े हिर्दे की कंपणिये देखिए उसका विचारे का मुनाफ़ नहीं हुआ लेकिन मुनाफ़ नहीं होने के बावजूद उसने तीन गुना ज्यादा चंदा दिया है दूसरी कंपनी ऐसी है यह तो और मज़ेदा रहे हैं इसमें एक कंपनी ऐसी है जिसने अपने मुनाफ़ का तिरान नवे गुना ज्यादा चंदा दिया है एक कंपनी तो मैंने बताया जिस ने अपने मुनाफे का तीन गुना जादा चंदा दिया है दूसरी कंपनी ऐसी है जिस ने अपने मुनाफे का तिरानवे गुना जादा नाइन्टी थी टाइम्स मोर तिरानवे गुना ज्यादा चंदा दिया है और तीन कंपनिय ऐसी हैं जिनों ने कि अठाइस करोन रुपे का चंदा दिया है और जीरो टैक्स पे किया है जीरो टैक्स अब मैं आपको सिलसिले वार करके बताता हूं कि एक कंपनी है भारती एर टेल कि इसने दो सो करोन रुपे का चंदा भारती जन्ता पार्टी को दिया है कि और है कि सतत्तर हजार करोन रुपे का घाटा इसको हुआ है याद रखिएगा है कि 2017 से 2023 तक सततर हजार करोन रुपे का घाटा हुआ है और घाटे के बावजूद बहादुर ने दो सो करोन रुपे का चंदा बीजेपी को दिया है और इसको टैक्स में छूट मिली है आठ हजार दो सो करोन रुपे की इसका घाटा है सततर हजार करोन रुपे का चंदा दिया है दो सो करोन रुपे बीजेपी को और इसको टैक्स में छूट मिली है आठ हजार दो सो करोन रुपे की जिसमें से कुछ छूट इसको सुप्रिम कोर्ट के आदेश पर मिली है और बाकी छूट कैसे मिली है वो एक रहस्यकावी से है दूसरी कंपनी है DLF इसने 25 करोन रुपे का चंदा भारती जन्ता पार्टी को दिया है और इसको टोटल घाटा जो हुआ है 130 करोन रुपे का हुआ है 7 वरसों में 7 साल में 130 करोन का घातक उठाने वाली खंपनी 25 करोन रुपे का चंदा भारती जंता पार्टी को देती है और इसको टैक्स में जो छूट मिली है कितने की मिलिए 20 करोन की टैक्स की छूट में लिए एक सो तीस करोन के घाटे वाली कंपनी बीस करोन के टैक्स की चूट और पचीस करोन बीजेपी को चंदा एक कंपनी है सेटेक इंजीनिरिंग इंडिया प्राइवेट लिम्टेड इसने बारा करोन रुपए का चंदा दिया है इसका कुल घाटा एक सो पचास करोन रुपए का है साथ साल में और इसको टैक्स में छूट मिली है एक करोन साथ लाक रुपए की और कोई काटेजरीश में इसमें इसमें एक कंपनी है इसमें से तोटल बॉंड यह है ना कंपनी है धारिवाल इंफ्रस्ट्रक्ट्रक्ट्र लिम्टेड एक सो पंद्रा करोन का बॉंड इन्होंने खरीदा है बीजेपी को 24 करोल रुपए दिये 24 करोल 96 लाक रुपए दिये घाटा 299 करोन का हुआ है और इन्होंने जीरो टैक्स पे किया है जीरो टैक्स सुनते जाएं यह कितना बड़ा घोटाला हुआ है एक कंपनी है धारिवाल इंफ्रस्ट्रक्चर लिम्टेड एक सो पंद्रा करोड का इन्होंने टोटल एलेक्टोरल बॉंड खरीदा भारती जनता पार्टी को लगबग 25 करोन रुपए चंदा दिया इस कंपनी का घाटा है 299 करोन रुपए और इन्होंने मात्र एक रुपए नहीं जीरो एक रुपए भी टैक्स नहीं दिया जीरो टैक्स दिया है साथ सालों में कि आरल डेवलपर्स इन्होंने 20 करोन रुपए का इलेक्टोरल बॉंड खरीदा 10 करोन रुपए भारती जनता पार्टी को भेट चड़ाई और इनको टैक्स में रिवेट मिला है चार दसम्लों साथ करोन रुपए का और इस कंपनी को घाता हुआ है 1550 करोन रुपए का कितने दरिया दिली वाले लोग देखिया पी आरल डेवलपर्स पी आरल डेवलपर्स 20 करोन का इलेक्टोरल बॉण इसने खरीदा 10 करोन रुपए भारती जनता पार्टी को यानि टोटल इलेक्टोरल बॉण में से 50% अकेले बीजेपी को भेट चड़ाई 1550 करोन रुपए का इसको घाता हुआ है और इसको टैक्स में छूट मिली है जीरो से भी नीचे माइनस टैक्स है इसका टैक्स रिवेट 4.7 करों रुपए इग्विया फॉर्मा यूजिया फॉर्मा ये यूजिया फॉर्मा लिम्टेड ये सरद रेड़ी की कंपनी है इसने पंद्रा करोन रुपए का इलेक्टोरल बॉन खरीदा है और सारा का सारा 15 करों रुपए का इलेक्टोरल बॉन भारती जन्ता पार्टी के भेट चला दिया है और इसको घाटा हुआ है साथ वर्सों में 28 करों का 28 करों का घाटा हुआ 15 करों का बॉन खरीदा सब कुछ बीजेटी को चला दिया और इसको टैक्स में छूट मिली है साथ करोर बीस लाग रुपए की कि इसके बाद माहित्रा माहित्रा एनर्जी इंडिया प्राइवेट लिंटेड उन्नीस करों का इलेक्टोरल बॉंड खरीदा इसने इसको साथ साल में घाटा हुआ है शियासी करों रुपए का और इसको टैक्स में छूट मिली है 126 करों रुपए यह सारा डेटा हम आपको दे देंगे यह सारा डेटा अब आगे कि यह तो हो चुटा ना यह कंपनी को पोज़ए यह सोला कंपनिया है सत्रा सौरी सत्रा कंपनिया पिरामल कैपिटल हाउसिंग फाइनेंस लिंटेड इन्हों उन्हें 10 करों रुपए का एलेक्टॉरल बॉंड खरीदा 10 करों रुपए बीजेपी को चंदा दिया 1637 करों रुपए इनको लॉस हुआ है उसने 10 करों रुपए का चंदा भारती जनता पार्टी को दिया है और दस करों का ही बॉंड इनों ने खरीदा था और इन पहोदे को पांच हजार 178 दसमलों कि पांच हजार 178 करों पांच हजार 178 करों पचास लाख रुपए की टैक्स की चूट मिली है रिवेट मिला है ओरियंटल साउथ देली होटल्स प्राइवेट लिम्टेड इन्होंने पांच करों रुपए का एलेक्टोरल बॉंड खरीदा है पांच करों करों रुपए का पूरा भेंट इन्होंने बीजेपी को चड़ाया है 49 करों रुपए इस कंपनी को साथ साल में घाटा हुआ था और इस कंपनी ने जीरो टैक्स पे किया है जीरो विलेज दे नंदी प्राइवेट लिम्टेड इन्होंने पांच करों रुपए का एलेक्टोरल बॉंड खरीदा है पूरा का पूरा पांच करो रुपए बीजेपी को दिया है और इन्होंने जीरो टेक्स दिया है इनको ने बीचारे को 49 करों रुपए का धाटा हुआ का है नएक अब बावची काम तो एडीओ करेगी आज ही पहुँचेगी सब क्या मेरे ख्याल से सब क्या भी छापे पढ़ने सुरू हो जाएंगे देखिए दिलिस्ट जैसे ही जारी हो रही है तक्कितो लीज ऑपरेटर्स प्राइवेट लिम्टेड इन्होंने चार करोर रुपए का बॉंड खरीदा है चार के चारो करोर रुपए भारती जनता पार्टी को दिये है एक सो सरसच करोर रुपए का घाटा इस कंपनी को हुआ है और माइनस बीस लाख यानि की बीस लाख की टैक्स की छूट मिलिये हैं अर्विंद ब्यूटी ब्रांट्स रिटेल प्राइवेट लिम्टेड खरीदा है तीन करोन रुपए इन्होंने बीजेपी को चंदा दिया है 11 करोन रुपए का इनको विचारे को भी धाटा हुआ है और तेरा करोन रुपए का टैक्स में छूट मिला है SNS क्लोथिंग प्राइवेट लिम्टेड दो करोन का बॉंड इन्होंने खरीदा दो करोन रुपए बीजेपी को दिया 70 लाख रुपए कुल घाटा इनको हुआ है और 10 लाख रुपए इन्होंने टैक्स दिया है गैनन डंकरली एंड कंपनी लिम्टेड इन्होंने देड करोन रुपए का बॉंड खरीदा देड करोन रुपए टोटल बीजेपी को दे दिये 121 करोन रुपए इस कंपनी को घाटा हुआ है और 42 करोन रुपए का टैक्स रिवेट इनको मिला है इनॉक्स लिमिटेड इन्होंने 1 करोड लिया, 1 करोड दिया, 283 करोड रुपई गाटा हुआ इनको और 17 करोड रुपई की टैक्स की छूट मिली JNS Instruments लिमिटेड एक करोड का बॉड लिया, 1 करोड बीजेपी को दिया, 35 करोड इनको गाटा हुआ है, 0 टैक्स दिया है एरिहन इंटर्प्राइजेज लिम्टेड, 40 लाख रुपए का इन्होंने बॉंड खरीदा, 40 के 40 लाख रुपए बीजेपी को दे दिये, और जीरो टैक्स इन्होंने पे किया है, और 30 लाख रुपए का इन्होंने घाता दिया. अब आता हूं अगली कटेग्रीव है छे कंपनिया ऐसी हैं जिनों ने अपने कुल मुनाफे से भी ज्यादा बीजेपी को दिया है यह ज्यादा दरिया दिली वाली कंपनिया है वह भी दरिया दिली इनकी सबसे आधा थी हो तो विच्ट हाटे में दे रहे थि बीजचेपी को चंदा और इनकी जादा 控 क्पनिय इस कंपनिया कोन है कुई क्यों विट क्विट क्विक सप्लाई चेंप्राइवाइट लिमिटेट अचाह सो दस करोणर रूपए चार सो दस करोन रूपए द्यान से सुनिये फिगर ये चार सो दस करोन रूपए इन्होंने लिए एलेक्टोरल बॉन्ड खरीदाया इक यांड़े दसम्ने की तरस्ट ये तरस्ट नहीं ये क्या है अच्छ ये दिया है ये प्रॉफिट है ना ये प्रॉफिक सप्लाई चेन प्राइवेट लिमिटेट चार सो दस करोन रूपए का अलेक्टोरल बॉंड इन्होंने खरीदा और चार सो दस करोन रूपए के अलेक्टोरल बॉंड में इन्होंने 375 करोन रुपए बीजेपी को दिया है 375 करोन रुपए अकेले दिया है बीजेपी को और इस कंपनी को 144 करोन रुपए का फाइदा हुआ है यानि कि 144 करोन का फाइदा हुआ है 375 करोन रुपए इन्होंने बीजेपी को फाइदे से ज़्यादा दिया है एक कंपनी है मदन लाल लिम्टेड एक सो पचासी दसमलोग पाँच एक सो पचासी करोण पचास लाख का इनों ने एक सो पचासी करोण का बॉन्ड खरीदा एक सो पचासी करोण का बॉन्ड खरीदा एक सो पचासी करोण और तालिस लाख रुपए बीजेपी को चंदा दिया है दो करोण रुपए विचारे को फायदा हुआ था कुल कि देखिए दरिया दिलीन की दो करोण का फायदा हुआ ह और उन्होंने बीजेपी को 175 करोण रुपे का चंदा दिया है और इनको टैक्स रिवेट टैक्स की चूट मिली है 3 करोण 11 लाख रुपे नेक्स जी डिवाइस प्राइवेट लिम्टेट मैंने सोचा यह कहीं गलत लिग दिया क्या ठीक है नेक्स जी डिवाइस प्राइवेट लिम्टेट 35 करोण का बॉंड इन्होंने खरीदा 35 के 35 करोण रुपे बीजेपी को चंदा दिये दिया और इसके जो प्रॉफिट है वो 28 करोर 85 लाख रुपए ये भी प्रॉफिट से ज़्यादा चंदा दिये और 14 करोर रुपए का इन्हों ने टैक्स भी दिया है और उपर वाली कुई कंपनी ने भी 62 करोर रुपए का टैक्स दिया है इन दोनों मामले में टैक्स की गड़बरी नहीं नहीं है ये भी मेंसन करना चाहता हूं तथ्यों को छुपाने का कोई काम नहीं है तथ्यों पूरे साफ साफ ए बी एनल इन्वेस्टमेंट प्राइवेट लिम्टेट दस करोर रुपए का बॉंड लिया दस करोर रुपए बीजेपी को चंदा दिया नव करोर रुपए लगबाग इस कंपनी को मुनाफा हुआ और चार करोर उनत्तर लाग का इन्होंने टैक्स दिया प्रगती इंटर्प्राइज लिम्टेट साड़े तीन करोर का इन्होंने बॉंड खरीदा साड़े तीन करोर रुपए बीजेपी को दिया दो लाख रुपए बिचाने का मुनाफ़ा है दो लाख का मुनाफ़ा है साड़े-तीन करोण रुपए इन्होंने चंदा दिया है और जीरो टैप्स पे किया है स्री कृिस्टना इंफ्रस्टरक्चर लिम्टेल दो करोण का बॉंड खरीदा दो करोन बीजेपी को चंदा दिया 16 लाख रुपए का इनको हाइदा हुआ है और 4 लाख रुपए इन्होंने टैक्स दिया ये कैटेग्री अब एक कैटेग्री है जिनको रिबेट मिला है छूट मिली है उनके चंदे भी बड़े मज़ेदार है MKG इंटरप्राइज लिम्टेड एक सो बानवे करोन रुपए का इन्होंने इलेक्टोरल बॉंड खरीदा है 26 देसमलो 26 करोन 94 लाख रुपए इन्होंने बीजेपी को चंदा दिया है 60 करोन 33 लाख रुपए का इनको फायदा हुआ है और 10 करोन 62 लाख रुपए इनको टैक्स में छूट मिली है रिबेट मिली है पतेल हाइवे प्राइबेट लिम्टेड एक करोन का इन्होंने बान्ड खरीदा एक करोन रुपए बीजेपी को दे दिया 24 करोन रुपए का इनको प्रॉफिट हुआ है और टैक्स में छूट इनको मिली है 40 लाख का बान्ड खरीदा 40 लाख बीजेपी को दिया 11 करोन 85 लाख रुपए इनका प्रॉफिट है और 2 करोन 24 लाख की इनको टैक्स में छूट मिली है अब कहां है एडी कहां है सीबी आई कितने मुकजमे दर्ज हुए यह फर्जी कंपनिया कागच पे बनाते सैक्ड़ों करोन रुपए की मनी ट्रेल साफ साथ दिख रही है हजारों करोन की एक एक कंपनी 375 करोर 100 करोर पता नहीं कितने कितने करोर बीजेपी को चंदा दे रही है कंपनिया धाटे में है उसके बावजूद चंदा दे रही है अब इसमें तो सबसे महत्तुपूल बात है न खाऊंगा न खाने दूंगा न खाऊंगा न खाने दूंगा मोधिन जी ने कहा नियम बनाऊंगा और खाऊंगा नियम बनाऊंगा और खाऊंगा पूरे देश से जितना जम कर हो सकेगा अपनी पार्टी के लिए भरस्टाचारी चल्दा इकठा करूँगा अब उसके अंतिम बात प्याता हूं कि वह एलेक्शन कमिशन करने है कि 2017 के पहले सभी मीडिया के मित्रों को जानना जरूरी है सारी मीडिया को जानना जरूरी है कि यह कितना बड़ा घोटाला और कैसे है मैं क्यों क्यों कह रहा हूं इस बाद को 2017 के पहले इस देश के अंदर एक कानून था चुनावायोक का कि अगर पिछले तीन वर्सों में किसी कंपनी को मुनाफ़ा हुआ है तीन वर्सों में लगातार किसी कंपनी को मुनाफ़ा हुआ है तो अपने तीन वर्सों के मुनाफ़े का मात्र साढ़े साथ प्रतिसत वो च चंदा दे सकते हैं ध्यान से सुनिए अगर इसको फिर से रिपीट कर देता हूं कि चुनाव आयुक का नियम था 2017 तक नियम था अगर कोई कंपनी किसी पार्टी को चंदा देना चाहती है तो उसके उपर एक नियम लागू होगा कि पिछले तीन वर्सों में जितना मुनाफ़ा आपको हुआ है अपने मुनाफ़े का मात्र साड़े साथ प्रतिसत आप किसी पार्टी को चंदा दे सकते हैं साफ हो गया घाटे की कंपनी चंदा नहीं दे सकती मतलब साफ हो गया जितना मुनाफ़ा है उससे कई गुना जादा चंदा नहीं दे सकती मतलब साफ हो गया सेल कंपनियां फरजी कंपनियां काजी कंपनियां बनाके किसी पार्टी को चंदा नहीं दे सकती मतलब साफ हो गया क कि भ्रस्टाचार की कोई गुंजाइस उस नियम में फिलहाल अगर आप सीधे तौर पे चेक के माध्यम से चंदा दे रहे हैं तो दूर दूर तक नहीं थी अब यहां पर मोदी जी की भूम का आती है मोदी जी चुनावायोक से कहते हैं यह क्या नियम बना दिये तुमने तो हम अपना कैसे ब्रस्टाचार करेंगे उन्होंने 2017 में नियम बदल दिया उन्हें ध्रस्टाचार के लिए नियम बदलो भाजपा की सरकार है भाजपा का हाथ ध्रस्टाचार के साथ एलेक्टोरल बॉर्ड का बड़ा कान देखे आप इन्होंने 2017 में ये जो नियम था ये जो प्रोवीजन था इसको बदल दिया और उस समय एलेक्शन कमिशन ने इसका विरोज किया एलेक्शन कमिशन अफ इंडिया हैड और जेक्टेज तो रिमूबल अफ इस प्रोवीजन और वॉन इपकोड़ ओपन अफ पॉसिबिल्टी अफ सेल कंपनी बड़ेंगे तो ये रास्ता खुलेगा उन फरजी कंपनियों के लिए जो काजी होती हैं जो सिर्फ पार्टियों को चंदा देने के लिए भ्रस्टा चार करने के लिए बनाई जाती है अब मैंने पूरा आकड़ा एक एक करके रख दिया आपके सामने मैं चाहता हूं हिंदुस्तान की जनता को बताइए कि कैसे हाजारों करोन लाखों करोन रुपए की टैक्स की छूट देकर एक्स चेकर को नुकसान पहुंचाया गया है कैसे यह बड़ा घोटाला नियमों में बदलाओ करके दिया किया गया है 2017 के पहले यह नहीं हो सकता था यह इलेक्टोरल बॉन्ड का खेल करने के लिए इलेक्टोरल बॉन्ड का कांड करने के लिए बीजेपी ने नियमों में बदलाओ दिया आज जरासी भी नेतिकता है भारती जनता पार्टी के अंदर देश की महा भरस्ट पार्टी में बार बार कहता हूं हिंदुस्तान के आजादी के बात से लेके आस तक इस धर्थी पर सबसे भरस्ट पार्टी अगर कोई है तो उस भरस्ट पार्टी का नाम है भारती जनता पार बंगारू जनता पार्टी और उस पार्टी के लोगों ने इतना बड़ा खेल इतना बड़ा कांद किया है इडी तुरंत जाये उनके पास CPI तुरंट जायम के पास इन कमपनियों से पूस्ताच हो और BJP के नेताओं से पूस्ताच हो गिरफतारिया हो और कारवाई होनी चाहिए कारवाई नहीं होई तो हम लोग आगे का रास्ता अपनाएंगे मैं चाहता हूँ हमारे भारत के आदलनी प्रधान मंत्री जी के स्रिमुख से बहुत सारे अच्छे वचन है वोँ आप लोग सुनके तबाप जाएंगे एक अंति मंत्र तेज करो भ знать प्रधान मंत्री जी धीरे नहीं बोलते जो बात बोलते हैं तेजी से बोलते हैं ऐसे काम में चलेगे शुरू से करिये सुनने ही पाएंगे मीडिया वाले ये काम गवत कीजिए मोदी की बहुत मजबूती से बोलते हैं चीजों को चलिए यहां रोको यहां रोको बंद करो यहां अगर आप नहीं सुन पाया है तुम्हें सुना देता हूं मोदी जी कह रहे हैं मोदी ने तीन लाख कंपनियों को ताले लगा दिये और आप हैरान हो जाएंगे कि देश में कहीं कोई आंदोलन नहीं हो रहा है चलो वागे सुना दो अगरी है जिसके तो हजार एक सो बैंके तों से एक कंपनी इसकी सो बैंके तों कि अगरी है जाओ मोदी जी ने तीन लाख कंपनियां पकड़ी थी फर्जी यह मैं तो नहीं कह रहा हूं भारत के आरणी प्रधार मंत्री सम्मानी यह प्रधान मंत्री विश्व गुरू आधरणी नरेंद्र मोदी जी ने अभी आपके सामने कहा कि तीन लाख फर्जी कंपनियां उन्हों बनने कर दी लाइं टisर peppers कौन सी हम यह कंपनिया कौन सी यह इस मैंसे बहुत सारी कंपनी ऐसी हैं जिसके हम रूब जानते ही जह koş जुँब funding आपको चंदा देदिया कि आप बताई लाग कंपनी नीए फरजी सेल कंपनीयों को आपके बंद किया तुम्च छंदा कैसे मिला प्रदानमंत्री जी पताइए आप देश को आगे एक वीडियो और दिखा दो यह हो गया ना एक और दिखा दिए चार करोर रुपए की गड्डियां जो पक्ड़ी गहीं है अब आप ने देखा होगा तमिल लाडू में साड़े चार करोंड या पांच करोंड अभी मैं दिखा देता हूं आपको गड्डी पक्ड़ी गड्डी तमिल लाडू की पुलिस में पकड़ाये तो उससे पूछा गया यह पैसा कहां से आया यह गड्डियां कहां से मिली तुम्हें बॉला साब हम तो बीजेटी केंडिडेट को देने जा रहे थे दिल्ली से इस गड्डी मिली है हम तो जा रहे थे लगा दो सारी कि दिल्ली से गड़ी तमिल लादू कैसे पहुंच रही है उन गड़ियों का बनाओ क्योंकि अभी तो तमिल लादू पुलिस में पकड़ा अब इसमें लगाओ और वही गड़ियों का जैसे इडी बनाते हो वैसे इडी बनाके दिखाओ या मैंने देखा गुड़दाओं में साथ दो ड्रॉण बनाया था तो बढ़िया से गड़िया था जो बीजेपी का साले चार करोण पकड़ा गया है एडी जाओ और उसमें उसी गड़ियों को अपन सवाल पूछिए एक दम उसके जवाब में यह तो पहले से कर रहे हैं लोग भाई उसके जवाब में कहा है मैंने उस बता दिया 2017 में नियम बदला भाई यह फर्जी कंपनियों से चंदा लेने का नियम तो 2017 में मोदी जी ने बदला ना उसके जवाब में क्या है यह घोटाला तो कब से कर रहे थे सराब नीती तो 21-22 में बनी है यह घोटाला तो कब से कर रहे थे और दूसरी बात यह है कि सराग घोटाला तो चिला चिला के कह रहा है कि भाजपाईयों ने किया है अब कोई सुनना ना चाहे जो मैं क्या कर सकता हूँ सराग घोटाला चारो तरफ से चिला चिला के कह रहा है सरद रेड़ी ने साथ करों दिये सरद रेड़ी ने साथ करों दिये अब अगर उसकी अगर उसकी जांची नहीं हो रही है अगर उस पर EDCBI कारवाई नहीं कर रही है अगर हमारे माननी LG साहब बिने सक्सेना जी चिठी नहीं लिख रहे है तो इसमें मेरी गलती तो है नहीं देश को तो बताना पड़ेगा कि शराब भोटाला भाजपाईयों ने किया है तो मैंने देखा कुछ फोटो टो लगा रहे हैं भाजपाई एक फोटो लगाओ मोदी जी की सराब के बोतल पे अमिश्या की और सबकी लगा के उनको भी सजाओ कर देना नहीं तो हम लोग कर देंगे यह सब खेल हम लोग के साथ मत करो सबकी जाच किजिए हाँ उनका भी यह बोटाला या सिर्फ बीजेपी ने भोटाला वाजच करिये ना बीजेपी की भी करिए उनकी बी करिए उनकी बोटाला है या नहीं मैं करा हूँ आगर उनके भी को को किसी लोगों से ऐसे लिए उनों ने उसकी विजाज करेंगे लेकिन यह तो चिला-चिला के बोलना होता लोगी बताइए आप जो कंपनी अपने मुनाफ़ित कर लुका उसका मुना ज्यादा जदा दे रही है यह तो सामानने अदमी को भी समझ में आगे वह सिर्धाचार कि जो कंपनी जीरोप्र चर्थ दिखा रही जीरोट्रे दे रही है वो सैक्रों चाहित है संठाधे यह मनी ट्रेल नहीं है यह सीदा-सीधा फ्रष्टाचार नहीं कि चलाइए बाई इसको गड़ियां दिखाएए बस इतने एक तवाल है बीजिती के अंदर से हैं हर्याणा में अनिरविज में कहा है कि मुस्मित रजनने करें को देरे में रखा गया उन्हें कुछ नी बताया गया उनके साथ काम उनके सब्सक्राइब है कि Ballina करें ऊठेया इंदर कि क्या बात कर गैशा अब तुम्हें करें ऑच झोलयी का जैनी क्छाय मुझना मार आप इसकी बात करने समय वह कि मेंहाख कर रही है है चार सो कुर्सी तूट जा रही है मीटिंगों में इतना मार कुईट कर रहे हैं आपस में कि देखे मैं सिर्फ यह कह रहा हूं कि EDCBI कारवाई क्यों नहीं करेगी कि बाकी चीजों में सक्री रहने वाली EDCBI कि इसमें कारवाई क्यों नहीं करेगी यह बड़ा आजीव सवाल मुझे लगता है कि जब आम आदमी पार्टी का मामला हो तो EDCBI गामा पहलवान है जब जार्खंड मुक्ति मोर्चा का मामला हो तो EDCBI दारासिंग पहलवान है जब कांग्रेस पार्टी का मामला हो तो EDCBI बड़े बड़े बॉक्सरों कि तरह एक बॉक्सर को खेर चले गए वहां से तो बिजंडर सिंग बॉक्सर की तरह कारवाई करने लगती है तुरंत कांग्रेस पार्टी का खाता सीज़ करना हो तो करती है कि नहीं करती है लेकिन जब हम बीजेपी के खिलाब कोई ब्रस्टाचार उठाते हैं तो भाजपा इतना भोला बालग बन जाते हैं कोट जाए इसके लिए यह बड़ी अजीब बात है और मैं हैरान होता हूं कि कई मीडिया के एंकर भी कहते हैं कि अगर आपको लगता है कि इसमें कुछ गर्वड़ी है तो कोट जाए क्यों भाई कोट जाए यह घास चिलने के लिए डी सीवियर बनाई है हमारे केस में तो गामा पहलवान बन जाएं करने के लिए इस देश की जनता के पैसे से तंखा मिलती है इन लोगों को जितनी सक्रियता आप दूसरे दलों के नेताओं पर कारवाई करने के लिए दिखाते हैं इस देश की जनता के पैसे सक्रियता आपको भारती जनता पार्टी के खिलाब कारवाई करने के मामले में दिखानी चाहिए और ये बार बार कहना कि कोट जाओ कोट जाओ कोट जाओ ये दिखाता है कि बीजेपी के मामले में बीजेपी के वरस्टाचार पर ये एजेंसियां निश्क्रिये रहती हैं गजनी मोड में चली जाती हैं सब कुछ भूल जाती है विश्मृत हो जाता है जाए उसको देखें उसको देखें उसको कानून का ताम है वो कानून दिसाइड करेगा लेकिन जो खुले आम आप लोगों के सामने दिख रहा है आज तो कारवाई पर उसकी बात हो रही है और कोर्ट ने तो अपना काम कर दिया भाई आप कोर्ट से कितना काम चाहते हैं कोट से आप कितना काम चाहते हैं दिल्ली में रासन ना मिले हम कोट जाएं पानी ना मिले हम कोट जाएं बीजली ना मिले हम कोट जाएं मोहला क्लीनिक का काम ना हो हम कोट जाएं कोट के पास हजारों काम है कोट ने भरस्टा चार का खुलासा एलेक्टोरल वॉंड देश की जनता के सामने उपन करके कर दिया कि अब आप सीबियाई हो इडी हो इंकम टैक्स डिपार्टमेंट हो तो अब आपकी जिम्मेदार यह कारवाई करने की हर जगा कोट ही क्यों कारवाई करें क्या यह यह आप अपने धर में पांचमी के बच्चे को दे दीजेगा कि बिटा एक कंपनी है जो जीरो मुनाफा है और वो बीजेपी को सव गुना ज्यादा चंदा दे रहे हैं यह भरस्टा चाहरे कि नहीं पांचमी को बच्चे से पूछ के बता दीजिए अगर वो मना कर देगा तो बताईए तो पांचमी को बच्चा समझ सकता है और EDCBI को यह नहीं समझ में आ रहा है